छोटे बड़े मेरे सभी दोस्तों को मेरा प्रणाम। मैं हूं आपका भाई, चाचा, मामा, दादा, नाना। मर्जी है आपकी जो समझें। मैं आपके सामने Panchatantra की रोचक कहानियों की सीरीज को रोचक प्रस्तुति के साथ लेकर आ रहा हूं। इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको Panchatantra के लेखक पंडित विष्णु शर्मा के बारे में बताने जा रहा हूं। वो कौन थे, उनका जीवन कैसा था, उन्होंने अपनी कहानियों में जीव जंतुओं को पात्र क्यों बनाया और वो अपनी कहानियों द्वारा कैसे प्रसिद्ध हुए। तो सुनिए। दक्षिण भारत में एक नगर हुआ करता था महिलारोप्य। आज से लगभग 2300 साल पहले उसी महिलारोप्य नगर में पंडित विष्णु शर्मा का जन्म हुआ। वो कुछ बड़ा हुआ तो उसके पिता ने उसकी शिक्षा का प्रबंध एक बड़े और प्रतिष्ठित गुरुकुल में कर दिया। वो गुरुकुल महिलारोप्य से बहुत दूर था। पंडित विष्णु शर्मा ने उस गुरुकुल में रहकर राजनीति और नीति शास्त्र के अतिरिक्त कई शास्त्रों की शिक्षा पूरी की। अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद वो अपने घर महिलारोप्य आ गया। जब वो अपने घर आ गया तो कुछ दिन बाद उसके पिताजी और उसके बीच उसकी जीविका काम काज के बारे में वार्तालाप हुई तो उसने अपने पिताजी से कहा कि पिताजी, हमारे नगर के आसपास और कोसों दूर तक कोई गुरुकुल नहीं है। यदि हम अपनी संपत्ति पर एक गुरुकुल का संचालन करें तो कैसा रहे? उसके पिताजी को उसका विचार काफी पसंद आया और उन्होंने उसे अपनी संपत्ति पर गुरुकुल बनाने की अनुमति दे दी। उसकी शिक्षा के दौरान गुरुकुल में उसके साथ पढ़ने वाले उसके कुछ अच्छे दोस्त भी थे, जिनके ज्ञान और व्यवहार से वो काफी प्रभावित था। उन्होंने भी उसके साथ ही अपनी शिक्षा पूरी की थी। उनसे बात करने वो उनके गांव चला गया। उन दोस्तों के सामने उसने अपने गुरुकुल में शिक्षक बनने का प्रस्ताव रखा। जिन्होंने उसके गुरुकुल में शिक्षक बनने का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया, वो उन्हें अपने साथ महिलारोप्य ले आया। उनके सहयोग से उसने अपने गुरुकुल का निर्माण किया। अपने गुरुकुल में शिष्टाचार और नीतियों का दृढ़ता से पालन करवाने के लिए उसने कुछ अनिवार्य दिशा निर्देश तैयार किए और गुरुकुल में उनका दृढ़ता से पालन करवाना प्रारंभ कर दिया। समीपवर्ती गांवों और नगरों के शिष्यों ने उसके गुरुकुल में प्रवेश लेना आरंभ कर दिया। जल्द ही उसके गुरुकुल में काफी शिष्य पढ़ने लगे। उन शिष्यों के प्रारंभिक पाठ्यक्रम के लिए उसने एक प्रयोग किया। शिक्षाप्रद लोक कथा कहानियों द्वारा उसने शिष्यों को पढ़ाना प्रारंभ किया।
उसका ये प्रयोग कारगर साबित हो रहा था। कहानियों द्वारा शिष्य पढ़ने में बहुत रुचि लेने लगे। उनकी इस रुचि के कारण उसने शिक्षा प्रदान करने वाली कहानियां लिखना शुरू कर दिया। अपनी उन कहानियों को बच्चों के पाठ्यक्रम में सम्मिलित करता गया। पढ़ना और पढ़ाना दोनों रोचक हो गए थे। इसी रोचकता के चलते जल्द ही उसका गुरुकुल दूर दूर तक प्रसिद्ध हो गया। उन दिनों महिलारोप्य नगर के राजा थे अमर शक्ति। उनके तीन पुत्र थे, तीनों मंदबुद्धि, जिसके कारण राजा अमर शक्ति चिंतित रहते थे। उन्हें पंडित विष्णु शर्मा के गुरुकुल की प्रसिद्धि के बारे में जानकारी मिली तो उन्होंने उसे बुलाने के लिए उसके गुरुकुल में एक सैनिक भेज दिया। उस दिन वो अपने कक्ष में एक कहानी लिख रहा था। उसका एक सहायक उसके पास गया और बोला, पंडित जी, राजा अमर शक्ति का एक सैनिक आपके लिए एक संदेश लेकर आया है। उसने अपने सहायक को उसे अंदर लाने को कहा। उस सैनिक ने अंदर आकर उसे महाराज का संदेश पत्र थमा दिया। उसने संदेश पढ़ा, उसमें लिखा था, पंडित विष्णु शर्मा जी, मैं राजा अमर शक्ति अपने निजी कक्ष में आपके दर्शनों का अभिलाषी हूँ। हो सके तो तुरंत पधारें। राजा अमर शक्ति, नगर महिलारोप्य। संदेश पढ़कर वो समझ गया कि राजा अमर शक्ति ने उसे तुरंत मिलने का आदेश दिया है, तो वो जल्दी से तैयार होकर सैनिक के साथ राजमहल की ओर निकल गया। राजमहल में उसने राजा अमर शक्ति से भेंट की। अमर शक्ति ने उसे अपने तीनों राजकुमारों के बारे में बताया, जो राजनीति और नेतृत्व में एकदम शून्य थे, मंद बुद्धि थे। राजकुमारों की ओर से राजा अमर शक्ति बड़े परेशान थे। उन्होंने उससे कहा, आचार्य जी, यदि आप मेरे पुत्रों को कुशल राजसी प्रशासक बना दें तो मैं आपको सौ गांव भेंट में दे दूंगा। उसने मुस्कुराते हुए राजा अमर शक्ति से कहा, राजन, अपनी विद्या द्वारा बच्चों को शिक्षित करना मेरा धर्म भी है और मेरा कर्म भी। आपने मुझे विशेष सम्मान दिया है। मैं इस राज्य का नागरिक भी हूँ। आपकी परेशानी को मैं भली भांति समझ गया हूँ। इस राज्य के प्रति मेरा जो दायित्व है मैं उसे पूरा करूंगा। आप किसी प्रकार की कोई चिंता ना करें। आप राजकुमारों को मेरे साथ गुरुकुल भेज दीजिए। मैं शपथ लेता हूं कि मैं आपके राजकुमारों को जितनी जल्दी हो सकेगा कुशल प्रशासक बनाकर आपको सौंपूंगा। पंडित विष्णु शर्मा की शपथ सुनकर राजा अमर शक्ति बेहद प्रसन्न हो गए और उसी प्रसन्नता से उन्होंने तीनों राजकुमारों को उसके साथ गुरुकुल भेज दिया। वो उन्हें अपने गुरुकुल ले आया। राजकुमारों को शिक्षित करने के लिए उसने कुछ और कहानियों की रचना की।
वो कहानियां राजकुमारों को बेहद पसंद आने लगी। कहानियों के सहारे खुशी खुशी उन्होंने प्रारंभिक पाठ्यक्रम की शिक्षा पूरी की। फिर वो धीरे धीरे उन्हें नीति शास्त्र सिखाने लगा। उन्होंने मन लगाकर राजनीति सीखने में सफलता प्राप्त की, बुद्धिवान और कुशल प्रशासक के सभी गुण प्राप्त किए। उनकी शिक्षा पूरी होने पर वो उन्हें राजमहल ले आया। राजा अमर शक्ति ने राजकुमारों के साथ उसे राजसी सम्मान दिया। राजकुमारों के शिष्टाचार व्यवहार को देखकर राजा अमर शक्ति बहुत आनंदित हुए और प्रसन्नता से बोले, आचार्य, आपने अपनी शपथ पूरी कर दी है। अब वादे के अनुसार मुझे अपना कर्तव्य निभाना है। और उन्होंने अपने मंत्री को सौ गांव उसके नाम करने का आदेश दे दिया। तो उसने कहा, महाराज ठहरिए, मैं एक शिक्षक हूं, मैं सौ गांवों की देखरेख करने में असमर्थ हूं। कृपया मुझे एक शिक्षक का ही दायित्व निभाने दें। अपने राज्य की प्रगति के लिए मुझे राज्य के बच्चों को शिक्षित करना है, उनका भविष्य सुधारना है। राजा अमर शक्ति ने उसकी बात मान ली और वो उसके गुरुकुल के संरक्षक बन गए। उसके गुरुकुल की ख्याति बढ़ती चली गई। उसके गुरुकुल में शिक्षाप्रद कहानियों द्वारा बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान की जाने लगी। उसके बाद धीरे धीरे सभी गुरुकुलों ने उसकी इस पद्धति को अपना लिया। वो 80 वर्ष की आयु तक शिक्षाप्रद कहानियां लिखता रहा। उन सभी कहानियों को संकलित करके उसने एक ग्रंथ तैयार किया, Panchatantra. इस ग्रंथ में पांच तंत्र हैं, यानी कि पांच भाग। पहला मित्र भेद, जिसमें मित्रों में मनमुटाव या यूं कहिए कि मित्रों के आपसी अलगाव की तेईस शिक्षाप्रद कहानियां हैं। दूसरा मित्र लाभ है, जिसमें अच्छे मित्र की प्राप्ति और उन मित्रों द्वारा या उनके कारण होने वाले लाभ की पांच शिक्षाप्रद कहानियां हैं। तीसरा काकोलूक्यम है, इसमें कौवे और उल्लुओं की चौदह शिक्षाप्रद कहानियां हैं। चौथा लब्ध प्रणाश है, इसमें हाथ में आई हुई चीज को अपनी ही मूर्खता से गंवा देने वाली ग्यारह कहानियां हैं। पांचवा और आखिरी अपरीक्षित कारक है, इसमें ऐसी चौदह कहानियां हैं जिनमें बताया गया है कि जो काम नहीं आता उसे बहुत सावधानी से करना चाहिए। हड़बड़ी में किए गए काम का परिणाम बुरा हो सकता है। इन कहानियों में जीव जंतु और पशु पक्षियों को कथा का पात्र बनाने का कारण यह है कि गुरुकुल या स्कूल में भेजने से पहले बच्चों के कुछ वर्ष घर पर व्यतीत होते हैं। उस दौरान घर के बड़े बुजुर्ग और माता-पिता अपने बच्चों को हर पालतू या जंगली जीव जंतु के व्यवहार के बारे में जानकारी देते हुए सावधान करते रहते हैं। जैसे गायें, भैंस, बकरी पालतू जानवर हैं, ये हमें दूध देते हैं।
कुत्ता घर की रखवाली करता है, वफादार पालतू जानवर है। लोमड़ी चालाक जानवर है। इस तरह बच्चे स्वाभाविक ही अपनी छोटी आयु में हर जीव जंतु, कीड़े मकोड़े, सांप, नेवला, छिछुंदर, बिच्छू, भेड़िया, शेर, चीता आदि के व्यवहार को जान जाता है। बच्चों में ऐसी जानकारी होने के कारण पंडित विष्णु शर्मा ने अपनी कहानियों में जानवरों के व्यवहार के अनुरूप उन्हें कहानी का पात्र बनाया है। जैसे किसी शरारती नटखट पात्र के लिए बंदर, चालाक पात्र के लिए लोमड़ी, धूर्त के लिए सियार, भेड़िया इत्यादि। देखिए, किसी भी कहानी में जब किसी पात्र को पेश किया जाता है तो कहानी के मूल उद्देश्य को समझाने के लिए लेखक या कहानीकार को उस पात्र के व्यक्तित्व को लिखना जरूरी होता है। वो कैसा है और उसका व्यवहार कैसा है। इस तरह सभी पात्रों के व्यक्तित्व को लिखने में कहानी का काफ़ी हिस्सा चला जाता है। कहानी का सार छोटा होते हुए भी कहानी काफ़ी लंबी बन जाती है। इस तरह की लंबी कहानियाँ बच्चों को बोर करती हैं, उन्हें पसंद नहीं आती। इसके विपरीत जीव जंतु या पशु पक्षियों को कथा का पात्र बनाकर प्रस्तुत करने से छोटी कहानी से भी मूल उद्देश्य आसानी से समझ आ जाता है। और फिर शक्तिशाली राजा की कहानी शायद बच्चे मन लगाकर न सुने, पर जंगल के शेर की कहानी बच्चे मन लगाकर सुनते हैं, जिस कारण ऐसी कहानियों में बच्चों के साथ-साथ बड़ों को भी भरपूर आनंद मिलता है। आप जानते हैं कि संस्कृत की नीति कथाओं में पंचतंत्र को पहला स्थान प्राप्त है। तो ये थी पंडित विष्णु शर्मा जी के जीवन की वीडियो। आपको कैसी लगी बताइएगा। अगली वीडियो में देखिए पंचतंत्र के पहले भाग मित्र भेद की प्रारंभ की कथा। नमस्ते नमस्ते।